करनाटक में, केरल में, महराश्टरा में, राजस्तान में, हर्याना, दिल्ली, पंजाब, हिमाचल, जमु कश्मीर, हर प्रदेश के जन्ता ने कहा कि हम भारत जोड़ो यात्रा के साथ मिलना चाहते हैं हम एक साथ महब्बत से रहना चाहते हैं हम नफरत नहीं चाहते हैं लाखों लोगों ने लाखों लोगों ने नफरत के बाजार में, महब्बत की दुकाने खोली और यही हमारा हिंदुस्तान है यात्रा में बहुत लोगों से बात हुई करनाटक में, करनाटक के युवाओं ने हमें दो तीन मेसेज दिये और मैं आज स्टेज से वो मेसेज दोहराना चाहता हूँ सबसे पहले युवाओं ने कहा कि इस प्रदेश में युवाओं को रोजगार नहीं मिल सकता चाहे कोई भी ढिगरी ले लो किसी भी कॉलेज में पढ़के निकल लो करनाटक की सरकार करनाटक में युवाओं को रोजगार नहीं दे पा रही है ये पहला मेंसेज था और ये सिर्फ एक युवाओं नहीं कहा ये करनाटक के लाखों युवाओं ने हर रोज मेंसेज दिया दूसरा मेंसेज सिर्फ युवाओं ने नहीं सब लोगों ने कहा कि करनाटक की सरकार देश में सबसे भ्रष्ट सरकार है 40% की सरकार है और इस सरकार में अगर कुछ भी करवाना हो तो 40% कमिशन देना पड़ता है आप ही ने मुझे बताया कि कॉंट्रैक्टर्स असोसियेशन ने और स्कूल मैनेजमेंट असोसियेशन ने हिंदुस्तान के प्रधान मंत्री को चिट्थी लिखी कि करनाटक में 40% कमिशन लिया जा रहा है हिंदुस्तान के प्रधान मंत्री ने उनकी चिट्थी का जवाब आज तक नहीं दिया है आज तक कॉंट्रैक्टर्स असोसियेशन और स्कूल मैनेजमेंट असोसियेशन की चिट्थी का जवाब हिंदुस्तान के प्रधान मंत्री ने नहीं दिया मैसोर सेंडल सोप कॉपरेशन में करप्शन स्केंडल होता है MLA के बेटे को पकड़ा जाता है आठ करोड रुपे लिए कोई कारवाई नहीं होती सरकार उसकी रक्षा करती है जॉब स्कैम हुआ PSI स्कैम हुआ 80 लाक लाक रुपे का ब्राइब की रिश्वत Assistant Professor जॉब स्कैम Assistant Engineer जॉब स्कैम लिस्ट लगी हुई है सबसे ब्रश सरकार देश में सबसे ब्रश सरकार करनाटगा की सरकार है और यह मैं नहीं कह रहा हूँ यह हजारों युगाओं ने करनाटगा की सडकों पे भारत जोडों के समय भारत जोडों यात्रा के समय मुझे बताया है ब्रश्ट अचार क्यूं हो रहा है क्यूंकि पूरा का पूरा फाइदा चुने हुए लोगों को दो तीन लोगों को होता है दिल्ली में पार्मर्ट हाउस में मैंने अदानी जी के बारे में भाशन दिया कि हिंदुस्तान में सारे के सारे बिजनस सारी के सारी इंडिस्ट्रीज उनके हवाले की जारी है उनको दी जारी है चाहिए वो एरपोर्ट हो पोर्ट्स हो सडके हो सारी के सारी चीज़े अदानी जी को दी जारी है और यही यहां हो रहा है चुने हुए लोगों को जो बीजेपी की सरकार के मित्र है जिनका रिष्टा है पूरा का पूरा फाइदा उनको दिया जाता है और इसके कारण प्रदेश में जबर्दस्त ब्रष्टचार बढ़ रहा है मैंने कहा कि युवाओं ने मेसेज दिया था कि उनको रोजगार नहीं मिलता तो आज कॉंग्रेस पार्टी ने उन सब युवाओं को जवाब दिया है जवाब किया दिया कि 3,000 रुपे हर महीने हर ग्रेजवेट को दो साल के लिए कॉंग्रेस पार्टी देगी 15,000 रुपे हर महीने डिप्लोमा हुल्डर्स को दो साल के लिए देगी क्योंकि हम आपकी कटिना ही समझते हैं आपकी मुश्किल समझते हैं हम जानते हैं कि बीजेपी की सरकार आपको रोजगार नहीं दे पारी है आपको कश्ट हो रहा है आपको मुश्किल हो रही है इसलिए हमने यह आपके लिए कदम उठाया है 3,000 रुपए हर महीने graduates के लिए 15,000 रुपए हर महीने diploma holders के लिए 2 साल के लिए और हम वहाँ नहीं रुखेंगे हम वहाँ नहीं रुखेंगे 10,000,000 युवाओं को Congress Party की सरकार 5 साल के अंदर इस state में रोजगार दिखा के देगी और धाई लाख जो सरकारी वेटन्सीज है उनको हम पूरा करके भरके करनाटक के युवाओं को दिलवाएंगे यात्रा में महिलाओं ने अपनी कटिनायों के बारे में बोला हमने पहले अनाउंस किया है कि 2000 रुपे हर महिने हम महिलाओं की करनाटक की महिलाओं को ग्रह लक्षमी स्कीम में दिलवाएंगे और अनभागिया स्कीम में 10 केजी 10 केजी चावल हर BPL परिवार को कॉंग्रेस पार्टी दिलवाएंगे और ग्रह जोती स्कीम 2000 यूनिट मुफ्त में बिजली कॉंग्रेस पार्टी देने वाली है तो ये हमारे वाइदे हैं एक और बात उठी थी यात्रा में उठी थी जो वाइदा सरकार ने किया है स्टी रेजर्वेशन को 15% से 17% स्टी रेजर्वेशन को 3% से 7% जो बराने का वाइदा है उसको एक दम सरकार को पूरा करना चाहिए तो ये हमारा मेसिज है हम एक साथ चुनाव लड़ेंगे कॉंग्रेस के सब नेता एक साथ लड़ेंगे और ये जो चुनाव है ये कॉंग्रेस पार्टी स्वीप करके दिखाएगी क्यूं? क्यूंकि बीजेपी की सरकार 40% वाली सरकार है कमिशन की सरकार है और करनाटका की जनता इस सरकार को हटाना चाहती है परे करना चाहती है और गरीबों की, कमजोरों की, आम आदमी, छोटे भी अपारियों की सरकार बनाना चाहती है मैंने कहा है, करनाटके नेताओं से कहा है, करनाटके चुनाओं में जहां मी मेरी जरुरूरत पड़ेगी जिस डिस्ट्रिक्ट में आप चाहते हो, मैं जाने को त्यार हूँ बीजेपी को, बीजेपी को हम मिलके हराएंगे भारी बहुमत से कॉंग्रेस पार्टी के यहां चुनाओं जिताएंगे आप सब का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार, जैहिब